हिंदी और इंग्लिश की बारी बारी हम क्लासेस डिस्कस कर रहे हैं। तो आज हम इंग्लिश का टॉपिक लेके आए हैं synonyms. और आप सभी को पता है synonyms जो हैं दो या तीन क्वेश्चंस पक्के होते हैं हर एग्जाम में। तो बेसिकली जब भी आप synonyms पढ़ते हैं तो आपकी क्या कोशिश होनी चाहिए, सबसे पहले तो आप कोई भी वर्ड देखो जो पूछा गया है, फिर उसके जो भी अल्टरनेटिव्स हो सकते हैं synonyms ऐसे ही देखे जाते हैं। सपोज़ करिए कि आप एक वर्ड सोचते हैं हैप्पी, तो सिर्फ हैप्पी जो है यही एक अकेला वर्ड नहीं है, इसके लिए ग्लैड भी हो सकता है और साथ में इन ब्लिस भी हो सकता है। तो ऐसे अल्टरनेटिव्स ढूंढिए। जैसे यहाँ पे आप इररिवोकेबल देख रहे हैं, हालांकि वन वर्ड सब्सटीट्यूशन जो है उसमें भी इररिवोकेबल आता है वर्ड, वहाँ पे एक लाइन होती है, एक सेंटेंस होता है which can not be changed या फिर which can not be corrected, तो इसको हम इररिवोकेबल बोलते हैं। तो इन चार ऑप्शंस को आप ध्यान से देखो, एक ही क्वेश्चन में आप पांच वर्ड सीखने वाले हैं। ये मेरी तरफ से गारंटी है कि जब आपका एग्जाम होगा तो एक भी ऐसा वोकैबुलरी नहीं छूटेगी जो आपने नहीं की हो। और बाकी फ्री स्टडी मटेरियल वगैरह जो है हम मैसेज के थ्रू प्रोवाइड कर रहे हैं, ग्रुप्स हमने नहीं बनाए हैं क्योंकि दोस्तों प्राइवेसी काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है हर एक इंसान की, और ग्रुप्स में प्राइवेसी इंपॉर्टेंट नहीं रह जाती, तो मैसेज के थ्रू ही ले लेना। और बाकी स्टडी मटेरियल आपको मैनुअली चाहिए हो, वीडियोस चाहिए हो रीजनिंग के, मैथमेटिक्स के और बाकी सब्जेक्ट्स के, तो पेड कोर्स ज्वाइन कर लेना। बहुत ही कम फीस रखी है हमने, आप मार्केट में कहीं भी कंपैरिजन कर लेना, इतनी कम फीस और इतना अच्छा मटेरियल आपको कहीं भी नहीं मिलेगा। तो इररिवोकेबल का मतलब है अनअल्टरेबल। अल्टर करना क्या होता है? चेंज करना। तो अनअल्टरेबल जिसको अल्टर नहीं किया जा सकता। चेंज मतलब बदलना, ये तो इसका एग्जैक्ट एंटोनिम आ गया। डन मतलब जो हो चुका है, और रिवर्सिबल जिसको पलटा जा सके, पहले जैसा था वैसे ही बनाया जा सके। नेक्स्ट है अडोर्न। अडोर्न का मतलब होता है सजावट करना। जैसे आप घरों में जो डेकोरेशन वगैरह करते हो वो अडोर्न करते हैं आप। इसमें हम कुछ एडिशन करते हैं और सुंदर बनाने की चीज़ों को कोशिश करते हैं। ट्रस्ट मतलब विश्वास हो गया। राइटर लेखक। सस्पेक्ट जिसके ऊपर संदेह होता है वो सस्पेक्ट होता है। और ब्यूटीफाई मतलब ये इसका सिनोनिम है, सुंदर बनाना।
रिपोज, रिपोज मतलब जब आप थक जाते हैं, काम करते हैं या फिर जो भी है, आप रात को सोते हैं या दिन में सोते हैं, आराम करते हैं, तो रिपोज वही है। प्लेस मतलब जगह, कीप मतलब किसी चीज़ को वैसे ही बनाए रखना, और रेस्ट मतलब ये सिनोनिम है, एग्जैक्ट यही आंसर है। रिप्लेस मतलब बदलना। कमोशन, कमोशन एक स्टेट होती है जिसमें बहुत ज़्यादा शोर शराबा होता है, हल्ला गुल्ला होता है। जब हम छोटे थे हमें याद है एक टीचर अगर एक पीरियड ख़त्म करके जाता था तो इतना कमोशन होता था वहाँ पे, जब दूसरा टीचर आता था तो वो अचानक से बच्चों को पीटता था या फिर जो भी है, ताकि वो चुप हो जाएं, तो कमोशन वही है। चीयर मतलब एंजॉय करना। इम्बैलेंस, जहाँ पे एक मतलब बैलेंस बिगड़ता हुआ दिखाई दे वहाँ इम्बैलेंस हम यूज़ करते हैं वर्ड। डिस्टर्बेंस, ये एग्जैक्ट इसका सिनोनिम है, यही आंसर है। और उसके बाद मूवमेंट, जहाँ पे हरकत होती है वो मूवमेंट है। नर्चर, नर्चर होता है पालन पोषण, जैसे बच्चों का उनकी माँ या पिता पालन पोषण करते हैं, नर्चर करते हैं उनको, जैसे माली है पेड़ों को नर्चर करता है, तो टू ग्रो यहाँ पे सही सिनोनिम होगा नर्चर। और टू एनकरेज किसी को प्रोत्साहित करना, टू सी देखना, और हाँ सी और वॉच, इन दोनों में क्या डिफरेंस है। सी सपोज करो आप दीवारें देख रहे हैं इस टाइम, या फिर आपके आसपास जो भी है, टेबल है, कुर्सी है, आपने मोबाइल पकड़ा है, उसको सी मतलब नज़र पड़ रही है तो वो सी है। लेकिन जब आप उस मोबाइल में देख रहे हो, वहाँ पे वीडियो चल रहा है मेरा, आप उसको ध्यान से सुन भी रहे हो, तो आप वॉच कर रहे हो, ये डिफरेंस है इनमें। टू मेंटेन बनाए रखना, जैसे है, जैसे सपोज करो कि आप काफ़ी पावरफुल हैं, आपकी ताकत काफ़ी है, आप काम करते हैं घर में तो काफ़ी बलशाली हैं आप, तो उस बल को बनाए रखना मेंटेनेंस होती है, वैसे ही रखना। डिनाई, डिनाई होता है मना ही, मना कर देना। रिगेन, अगर आप कुछ गंवा चुके हो, हार चुके हैं, उसके बाद फिर से उसको पुनः प्राप्त कर रहे हैं तो रिगेन हो गया, वो गेन कर लिया आपने फिर से। वेट आपने लॉस किया था दस किलो, लेकिन कुछ टाइम बाद दो तीन सालों बाद दस किलो आपने फिर से आपका वजन जो है बढ़ गया, तो रिगेन हो गया वो। रिफ्यूज, रिफ्यूज का मतलब क्या होता है, मना करना, तो ये एग्जैक्ट सिनोनिम है इसका। रिपेयर, बिगड़ी हुई चीज़ों को फिर से अच्छा करना, और रिड्यूस मतलब कम करना।
अब्यूज़, अब्यूज़ कब करते हैं आप? जब किसी से आप घृणित हो जाते हैं और उसको गाली गलोच करते हैं, अब्यूज़ वो होता है। तो यूज़ मतलब इस्तेमाल करना, प्रेज मतलब प्रशंसा करना, स्कोर्न मतलब किसी से घृणा करना और किसी को भला बुरा कहना, तो अब्यूज़ जो है यही है। और रेज मतलब उठाना, एक होता है राइज और एक रेज है। राइज मतलब खुद ऊपर उठना और रेज मतलब ऊपर उठाना, तो बस ये डिफरेंस है इन दोनों में। नेक्स्ट है डोसाइल। अगर कोई डोसाइल व्यक्ति है तो वो विनम्र है, उसकी वाणी जो है उसमें मिठास है, यानी कि सबमिसिव है वो, ठीक है। तो डोसाइल और सबमिसिव दोनों सिनोनिम्स हैं। स्टबर्न, अडिग व्यक्ति जो होते हैं, हठी व्यक्ति जो किसी को नहीं मानते अपने आगे, वो स्टबर्न होते हैं। स्ट्रोंग मतलब जो शक्तिशाली है, चेंजेबल जिसको बदला जा सकता है। कंसीडरेट, कंसीडरेट जो सोच समझ जिसमें इन्वॉल्व्ड हो, तो कंसीडरेट का एग्जैक्ट सिनोनिम होगा यहाँ पे थॉटफुल, जो मतलब सोचता समझता है। एग्रीएबल जिसके ऊपर एग्री हुआ जा सके। काइंड मतलब विनम्र, दयालु। और लाइक माइंडेड, दो व्यक्ति हैं, एक ये है और एक ये है। इसको मैच देखना पसंद है, क्रिकेट मैच, और इसको भी पसंद है, तो ये लाइक माइंडेड हैं। इनके ओपिनियंस या फिर इनमें कुछ एक चीज़ें जो है मिलती जुलती हैं, लाइक माइंडेड। उसके बाद है दोस्तों इररेजोल्यूट। अच्छा, यहाँ पे इर जहाँ भी लगेगा वहाँ नेगेटिविटी आएगी, तो इररेजोल्यूट, अगर रेजोल्यूट कोई है तो वो बिल्कुल श्योर है किसी भी चीज़ को लेके, लेकिन इर आ गया यहाँ पे, जिसका मतलब कि ये उल्टा हो गया। इररेजोल्यूट वो हो गया जहाँ पे कुछ भी क्लैरिटी नहीं है, ना तो फैसला लिया जा रहा है अच्छे से, ना वहाँ पे कोई ऐसा एक पॉइंट निकल के सामने आ रहा है, अनडिसाइडेड हो रहा है सब कुछ, तो यही इसका सिनोनिम है। एंग्री मतलब गुस्सा, और इग्नोरेंट मतलब जो इग्नोर करता है, और फर्म मतलब बिल्कुल पक्का, दृढ़। चीज़ों को इग्नोर वही करता है दोस्तों जिसके पास नॉलेज नहीं होता है या फिर जो भी है, तो एक सेंस इसकी ये भी बनती है जिसको नॉलेज नहीं है एंड सो ऑन, उसको भी इग्नोरेंट बोलते हैं। ऐसे जब क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं तो स्टूडेंट सबसे ज़्यादा पजल होते हैं। यहाँ पे फ्रूगल एक वर्ड दिया गया है। फ्रूगल का मतलब होता है कोई व्यक्ति है, सपोज करो अगर सौ रुपये लेके गया है वो बाज़ार में, तो कोशिश करेगा कि इसमें से पैसे बचाने की कोशिश करेगा, भले ही सौ रुपये का आज के टाइम में कुछ ना आए, तो पैसे जहाँ नॉर्मल लगते हैं उससे भी कम लगाने की कोशिश करता है फ्रूगल व्यक्ति। तो इकोनॉमिकल इसका सही होगा बिल्कुल। इकोनॉमिकल व्यक्ति भी वही होता है जो बहुत ही कम खर्चा करता है, लेकिन माइजरली क्या है? माइजरली ऐसी कंडीशन है जहाँ पे दोस्तों व्यक्ति के पास पैसे नहीं बल्कि कुछ भी नहीं होता है, कृपण होता है वो, हिंदी में कृपण बोलते हैं, कंगाल है बिल्कुल, पैसे तो हैं नहीं, बाकी चीज़ें भी नहीं हैं। तो इन दोनों में पजल होते हैं, तो ये ध्यान से सोच लेना एक बार। फ्रूगल और इकोनॉमिकल पैसों के मामले में है, और माइजरली मतलब जिसके पास कुछ भी नहीं है, और स्प्लेंडेड मतलब जिसका जो दिमाग है वो बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड है, मतलब साफ साफ बोलता है वो सब कुछ, घुमा फिरा के बातें नहीं करता है, ना किसी से चालबाजी करता है, वो स्प्लेंडेड है। और हंगरी भूखा। और ये जो स्प्लेंडेड है इसका एक अलग कॉन्टेक्स्ट है जिसको हम बोल सकते हैं कि बहुत ही शानदार कोई व्यक्ति है। अगर स्प्लेंडेड कोई व्यक्ति है, बहुत ही शानदार व्यक्ति है। स्प्लेंडेड अगर कोई इवेंट हो रहा है तो बहुत ही भव्य हो रहा है, जिसमें बहुत ही महंगाई से चीज़ें इस्तेमाल की गई हैं। तो दो तीन कॉन्टेक्स्ट निकलते हैं इसके। आगे है मोटिव। तो हम बोलते हैं कि सरकार अगर कोई स्कीम लागू कर रही है, इम्प्लीमेंट कर रही है, तो उसके पीछे उसका मोटिव क्या है। तो हम ये नहीं बोलते हैं कि उसके पीछे रीज़न क्या है, हम बोलते हैं मोटिव क्या है। तो ये आपस में सिनोनिम्स हैं, मोटिव और रीज़न। बाकी ओकेज़न है, ओकेज़न अवसर होता है। जैसे हम कोई भी काम कर रहे हैं, जैसे आज के टाइम में हम देखें तो कोविड नाइन्टीन के ओकेजन पर या फिर किसी पॉजिटिव बात को हम देखें कहीं पे भी, अगर हम कुछ अच्छा करने की कोशिश करें सोसाइटी की या फिर अपने परिवार वालों की, तो ओकेज़न होता है, वो अवसर होता है। और इंटेंशन इरादा होता है। जैसे सपोज़ करो कि आपने एक यूट्यूब चैनल खोला, तो किस इंटेंशन से खोला, ताकि आप अर्निंग कर सकें और अपनी इम्प्रूवमेंट कर सकें, अपना नॉलेज जो है लोगों तक पहुंचा सकें, तो ये इंटेंशन होती है। प्रेपरेशन तैयारी होती है। आप सभी एग्ज़ाम्स की क्या कर रहे हैं, प्रेपरेशन कर रहे हैं। यहाँ पे कैसे पजल होते हैं स्टूडेंट्स, मैं आपको वो बताता हूँ। पहले ये देखो, पिटी जो है इसका मीनिंग क्या होता है। पिटी होता है दया, जो आपके दिल में किसी के लिए मतलब एक अच्छी भावना है। ऑफेंस क्या होता है, ऑफेंस होता है अपराध। मर्सी क्या है, मर्सी है दया। तो ये तो हो गया इसका एग्जैक्ट सिनोनिम। लेकिन यहाँ पे काइंडनेस जो है ये भी उसी की तरह है। लेकिन ये देखो ये क्या है, ये नाउन है पिटी, और मर्सी क्या है, मर्सी भी नाउन है। लेकिन काइंडनेस क्या है, ये भी एक नाउन है, लेकिन काइंडनेस जो है एक काइंड जो पर्सन होता है वहाँ से आती है ये, वेयर एज पिटी और मर्सी जो है ये नॉर्मल है। तो यहाँ पे ये डिफरेंस है। अगर ऐसे वर्ड्स आ जाएं तो आपको थोड़ा लॉजिक लगाना पड़ता है। जोए बाकी आनंद। नेक्स्ट है क्वैश। क्वैश का मतलब होता है कोई भी चीज़ जो है उसको नकार देना, ख़त्म कर देना या अस्वीकार कर देना। तो क्वैश का जो एग्जैक्ट सिनोनिम आ गया रिजेक्ट आ गया। अब क्वेश्चन है, क्वेश्चन मतलब प्रश्न। प्लेज जो है ये प्रतिज्ञा होती है, प्लेज हम आ, स्कूल टाइम में भी करते थे। और स्लैश, स्लैश होता है चाकू वगैरह से किसी भी चीज़ को आप काट रहे हो, चीर रहे हो, फाड़ रहे हो, तो स्लैश कर रहे हो आप। तो सही आंसर जो होगा वो होगा रिजेक्ट। रिस्ट्रिक्ट, रिस्ट्रिक्ट जो होता है इसमें आप पावर को कम करने की कोशिश करते हैं या फिर दायरा बनाने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे जो आप देख रहे हो बी ऑप्शन प्रोहिबिट, ये सही इसका सिनोनिम है। रिस्ट्रिक्ट और प्रोहिबिट सेम ही है, इसमें हम रोकते हैं किसी चीज़ को करने से। कर्टेल मतलब कम करना होता है और रिटेन मतलब बनाए रखना जो है उसको वैसे ही बनाए रखना उसी स्टेट में। रिटेल क्या होता है? खुदरा। इसका मतलब ये है कि सपोज करो कि एक कंपनी है तो वो आगे मटेरियल किसी व्यापारी को देगी और व्यापारी आगे किसी दुकानदार को देगा और दुकानदार देगा आपको सीधा जो ग्राहक हैं। तो ये होगा रिटेल, जो सिर्फ ग्राहक को चीज़ बेचता है। तो यहाँ पे रिटेल आपको समझ आ गया होगा खुदरा क्या होता है। उसके बाद है एंटीसिपेट। इसमें हम ऑलरेडी चीज़ों को एनालाइज करके एक अनुमान लगाने की कोशिश करते हैं। तो एंटीसिपेट मतलब पूर्वानुमान करना, और एक्सपेक्ट भी यही है, हम पहले ही प्री एज्यूम कर लेते हैं कि कोई चीज़ ऐसे होगी वैसे होगी, तो ये सिनोनिम्स हैं। उसके बाद है एंटागोनाइज। एंटा मतलब एंटी, किसी के विरुद्ध जाना, विरोध करना, तो ये भी आपको पता चल गया। एक्सेप्ट मतलब स्वीकार करना, होप मतलब आशा, तो सही आंसर जो है एक्सपेक्ट ही है। ट्रिमेंडस बहुत ही बढ़िया, शानदार। तो ओसम जो है ये तो इजी है दोनों, ये तो आपको पता चल गया होगा। हम Facebook या कहीं सोशल मीडिया के ऊपर ऐसे वर्ड्स ज़रूर इस्तेमाल करते हैं। रिमार्केबल क्या है? जहाँ पे अटेंशन देखने को मिले, तो रिमार्केबल ये हो गया जहाँ रिमार्क्स कोई दे सकता है। कंसीडरेबल जिसके ऊपर सोच विचार किया जा सकता है, और एक्सेसिव जो ज़्यादा होता है, ज़्यादा हो जाए नॉर्मल से, वो एक्सेसिव है।
तो मेटिकुलस का मीनिंग होता है किसी भी चीज़ को केयरफुली करना, उसमें मेहनत भी है और काफ़ी सावधानी भी है। तो पेन स्टेकिंग, ये जो डी ऑप्शन है इसका सही सिनोनिम है। और करेक्ट मतलब बिल्कुल जो सही है, क्लीन मतलब जो निर्मल है, साफ सुथरा है। मेथडिकल जिसमें काफ़ी अच्छे से मैनरली काम किया गया है मेथड के साथ, तो सही आंसर जो है वो पेन स्टेकिंग ही है। अबंडेंट, अबंडेंट मतलब जो बहुत ज़्यादा मात्रा में है, तो प्लेंटीफुल है जो एग्जैक्ट इसका सिनोनिम निकल के सामने आ गया। सफिशिएंट उतना होता है जितना सिर्फ चाहिए, ज़्यादा नहीं। उसके बाद सिग्निफिकेंट मतलब इम्पोर्टेंट जो महत्वपूर्ण है। वाइब्रेंट जिसमें काफ़ी एनर्जी है और मतलब जीवंत है, जो ऐसे लग रहा है कि हाँ भाई यहीं पे लाइफ है, बाकी तो कुछ नहीं है। कहूँ काफ़ी ज़्यादा एंथुसियाज्म है जहाँ पे, तो वाइब्रेंट हो गया ये। नेक्स्ट है एक्वेंट। एक्वेंट मतलब परिचित, जहाँ पे इंट्रोडक्शन है तो इंट्रोड्यूस यहाँ पे सही होगा, जहाँ पे परिचय होता है सिंपल सी लैंग्वेज में। अराउज, अराउज मतलब किसी को जगाना, प्रेरित करना। उसके बाद अपॉइंट यानी कि नियुक्त करना, और एक्वायर मतलब अधिग्रहण करना, मीन्स कि प्राप्त करना। चेंज काफ़ी इजी है। अल्टर, अल्टर भी चेंज होता है। रिन्यू मतलब नया बनाना, रिव्यू मतलब समीक्षा, समीक्षा करना कि जो मतलब हुआ है क्या वो सही है या फिर गलत है। और रिपीट मतलब दोहराना। सरेप्टिशियसली, ये स्पेलिंग्स जरूर देखना, करेक्ट स्पेल्स में आ जाता है। दोस्तों हम लोग क्या करते हैं, स्पेलिंग्स को ध्यान से नहीं देखते हैं, हम सोचते हैं कि एग्जाम में तो ये स्पेलिंग्स आएंगे नहीं। करेक्ट स्पेल्ट जब क्वेश्चन आता है तो यहीं से आता है, antonyms, synonyms, one word substitution से ही ये क्वेश्चंस बनते हैं। तो जब बड़ी स्पेलिंग्स आती हैं तो ध्यान से देखो। सरेप्टिशियसली का मतलब होता है कोई भी काम करना सीक्रेटली करना, किसी को पता नहीं चलना चाहिए। काल्मली या फिर कामली अगर वो काम करते हैं तो उसमें सीक्रेसी नहीं है, चुपके चुपके काम हो रहा है, मतलब कोई ज़्यादा उसमें बोलबाला नहीं है, किस चीज़ का फालतू नहीं बोला जा रहा है। सजेस्टिवली जो सुझाव दिया है उसके अकॉर्डिंग काम हो रहा है। क्वाइटली मतलब ये भी चुपके से, लेकिन सीक्रेटली और इनमें थोड़ा सा डिफरेंस ये है, सीक्रेटली हम तब करते हैं जब हम छुपाना चाहते हैं किसी से कि किसी को पता ना चले, तो सरेप्टिशियसली भी यही है। उसके बाद है फोर बोर्ड। फोरवर्ड एक कंडीशन है जिसमें वार्निंग हमें देखने को मिलती है, अलार्म होता है, तो ए ऑप्शन इसका सही है, ये सिनोनिम है। और फोर टेल भविष्यवाणी वगैरह, फेलर मतलब असफलता, फोर फ्रंट आगे, ठीक है, तो यहाँ पे ए ऑप्शन सही होगा, सिनोनिम।
जेन्युइन, जेन्युइन है कोई विनम्र है या फिर प्यारा है, तो यहाँ पे असली है, रियल सही होगा। जेन्युइन वो इंसान होता है जो एक्स्ट्रा कुछ भी बनने की कोशिश नहीं करता, जैसा है वैसा है। गुड मतलब अच्छा, अट्रैक्टिव जिसकी तरफ आकर्षित हो, लवेबल जिसको प्यार करें हम, तो सही आंसर जो होगा रियल ही होगा। नेक्स्ट है एडवर्स। एडवर्स होता है नेगेटिव, उल्टा, तो ए ऑप्शन सही होगा इसका। फैसिलिटेटिंग मतलब किसी को सुविधा देना, डेकोरेटिव मतलब सजाना संवारना, और डेरोगेटिव अपमानजनक, अपमान वगैरह जहाँ पे होता है डेरोगेटिव वहाँ पे हम यूज़ करते हैं। उसके बाद इलास्टिक जो मतलब फ्लेक्सिबल हो, इसको यहाँ भी खींच लो, इस तरफ भी खींच लो, तो फ्लेक्सिबल हो गया। जिसमें रबड़ यूज़ हुई है रबड़ी हो गया वो। एक्सपेंसिव महंगा हो गया। एक्साइटिंग जो उत्साह उसमें काफ़ी ज़्यादा है, तो वहाँ पे एक्साइटिंग डी हम इस्तेमाल करते हैं। बेसिलेट है, बेसिलेट का मतलब होता है जिसके ऊपर विश्वास ना हो, कुछ अजीब सा हो, तो यहाँ पे क्वीर जो है ये इसका सिनोनिम हो सकता है। क्विबर जो है इसका मतलब होता है जिसमें कंपन हो, ठीक है। और बेबर मतलब जो ऐसे ही हिल डुल रहा हो, और नेबर मतलब कभी नहीं, तो सही आंसर क्वीर ही हो गया। इसका मतलब जिसके ऊपर विश्वास ना किया जा सके, अजीब सा हो, ओड हो। इम्पैकेबल जिसमें कोई एरर ना हो, अगर एरर नहीं है तो कोई फॉल्ट नहीं होगा, तो फॉल्टलेस हो जाएगा इम्पैकेबल। परफेक्ट मतलब जिसमें कोई कमी ना हो, बिल्कुल अच्छा, फिट हो, सूटेबल हो। फेयर मतलब फेयर गोरा भी हो सकता है, और फेयर जो है एक बिल्कुल जिसमें ऑनेस्टी हो वो भी हम यूज़ कर सकते हैं उसमें कॉन्टेक्स्ट में। और क्रिमिनल मतलब जो अपराधी है। उसके बाद है इम्पेडिमेंट। इम्पेडिमेंट सपोज करो यहाँ से पानी बह रहा है और यहाँ पे कुछ आपने रख दिया, डैम वगैरह बना दिया, तो इम्पेडिमेंट डाल दिया आपने पानी के लिए, यानी कि बाधा, तो ऑब्स्ट्रक्शन बिल्कुल सही है, ऑब्स्टैकल भी इसको बोलते हैं, तो यह है इम्पेडिमेंट। और क्लियर मतलब जो बिल्कुल साफ है, और एलमेंट जहाँ पे रोग है, बीमारी वगैरह। इनकैपेबल जो कैपेबल नहीं है, जो नहीं कर सकता, तो सारे के सारे आपको समझ आ गए होंगे I hope. उसके बाद है एडवांस। एडवांस का मतलब क्या होता है?
प्रोग्रेस, नेक्स्ट लेवल मतलब थोड़ा सा हाई लेवल करना, एडवांस। और रिड्यूस मतलब कम करना, हाल्ट मतलब रोक देना किस चीज़ को, प्रोग्रेस ये सिनोनिम है। एक्सटेंड मतलब आगे और ज़्यादा बढ़ाना। ऑप्शंस को ध्यान से देखें तो एक्सटेंड जो है यही इसका सही निकल के आ रहा है, लेकिन प्रोग्रेस जो है ये भी इसके आसपास ही है। अगर ऑप्शंस में दोनों हो तो एक्सटेंड को आप चूज़ कर सकते हैं, अगर ये प्रोग्रेस ऑप्शंस में हो तो आप इसे देख सकते हैं। सही आंसर डी ही चूज़ करूँगा। बाकी दोस्तों आपको ये पीडीएफ फाइल वगैरह चाहिए हो तो व्हाट्सएप पर मिल जाएगी, और बाकी कोर्सेज़ की जानकारी भी व्हाट्सएप पर मिल जाएगी, तो ज़रूर मैसेज कर लेना। जुड़े रहो हमारे साथ, और भी काफ़ी कुछ डिस्कस करते जाएंगे। जय हिंद, जय हिमाचल।